नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। झूठ फरेब फर्जीवाड़ा नेहरू खानदान के रगों में बहता है। ऐसा माना जा रहा है कि अब जो भी नेहरू परिवार के नेता हैं वो फर्जीवाड़े में ही अपने सियासत के भविष्य को देख रहे हैं। इसीलिए राहुल गांधी विदेश में घूम घूम कर झूठ फरेब फैला रहा है और वहां पर जाकर देश को बदनाम करने की कोशिशों में लगा हुआ है, जबकि उनकी बहन Priyanka गांधी देश के अंदर झूठ फरेब फैला रही है, फर्जीवाड़े कर रही है, ताकि किसी तरीके से एक बार फिर से सत्ता के शीर्ष पर पहुंच सके। यानी अब प्रधानमंत्री Narendra Modi को हराने के लिए इन लोगों ने झूठ का सहारा लेना शुरू कर दिया है। बदनामी तो देश की बाहर में की जा रही है और अंदर में भारतीय जनता पार्टी हो या भारतीय जनता पार्टी की सरकार हो, उन सबको बदनाम करने के लिए आंकड़ों को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है, झूठ फैलाया जा रहा है और यही दस्तावेजों से पकड़ी गई है ऐसे फर्जीवाड़े की एक दास्तान जिससे Priyanka गांधी अब मुंह छुपाते फिर रही है। congress के नेता उसका जवाब नहीं दे पा रहे हैं कि Priyanka गांधी को जो उन लोगों ने डाटा दिया था और Priyanka गांधी जो बार-बार ये कह रही थी कि हमने इसको 3 बार क्रॉस चेक किया, बार-बार ये देखे, उसके बाद स्टेज पर आकर बोल रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने क्या किया। ये बात मध्य प्रदेश की है, जब पिछले दिनों Priyanka गांधी ने एक रैली को संबोधित किया। वो ऐसे स्टाइल में वहां गई जैसे कि अब वो हिंदुत्व के एक बड़े मैसेंजर बन के गई है। वहां जाकर नर्मदा पूजन करना, आरती करना और फिर अपने आप को ऐसे प्रदर्शित करना कि वो अब बिल्कुल सनातनी परंपरा के अनुसार जीवन जी रही है और उनके परिवार में तो सनातन धर्म के लिए ही सब कुछ किया जा रहा है। हालांकि इसके पीछे की कहानी जो भी है, और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं ने यह बताया कि ये देखिए, इनका चरित्र जो बदलता है, चुनावी हिंदू जो बनते हैं वो कुछ समय के बाद कहीं न कहीं किसी न किसी मस्जिद में भी दिखाई पड़ेंगे और किसी चर्च में भी दिखाई पड़ेंगे। इनका चरित्र जो है वे चुनावी मेढक की तरह बदलते रहता है। और अब Priyanka गांधी का वो झूठ पकड़ा गया है जो उन्होंने स्टेज के ऊपर बोला था। उन्होंने मध्य प्रदेश सरकार के खिलाफ अभियान छेड़ा, भारतीय जनता पार्टी की आलोचना की, सरकार की आलोचना की। वहां तक तो ठीक है, क्योंकि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी यही सब करती है, चाहे वो प्रोपेगेंडा के स्तर पर ही हो, यानी कि प्रचार का एक साधन ही हो। लेकिन उसने एक ऐसी बात बोली है जो कि पूरी तरीके से झूठ है, फर्जी है, और वो है Priyanka गांधी का वो बयान जिसमें उन्होंने कहा है कि मध्य प्रदेश की सरकार तीन सालों में केवल 21 गवर्नमेंट जॉब दे पाई। यह 21 का आंकड़ा Priyanka गांधी को कहां से मिला और इस लोगों ने कैसे फर्जी तरीके से तोड़ मरोड़ के ये आंकड़ा निकाला है, इसकी कहानी बाद में बताएंगे। लेकिन जो 21 सरकारी जॉब की बात Priyanka गांधी ने कही, वो एक आंख मूंद कर सामान्य व्यक्ति भी समझ सकता है कि तीन साल में सरकार 21 जॉब कैसे दे सकती है, क्योंकि एक बड़ा एग्जाम होता है किसी भी स्टेट में जिसको कहते हैं पब्लिक सर्विस कमीशन का एग्जाम, यानी कि Madhya Pradesh public service commission, Bihar public service commission, Uttar Pradesh public service commission, यानी स्टेट पीसीएस का एग्जाम होता है और वो मध्य प्रदेश में भी होता है। पिछले बार भी हुआ, उसके रिजल्ट भी सामने आए और 260 लोगों को सेलेक्ट किया गया, 260 कैंडिडेट फाइनली सेलेक्ट हुए, यानी 260 तो सरकारी नौकरी अधिकारियों की, जिसमें ब्लॉक स्तर के अधिकारी होते हैं, सीईओ, बीडीओ, एसडीएम, डीएसपी रैंक के अधिकारी होते हैं, उन अधिकारियों की नियुक्ति हुई है 260। और फिर आप बता रहे हैं कि 21 ही सरकारी नौकरी तीन सालों में दिए गए, जबकि पीसीएस का रिजल्ट किसी भी पोर्टल पर देखा जा सकता है कि 2023 में जो रिजल्ट निकले हैं उसमें भी 260 कैंडिडेट को नियुक्त किया गया है, यानी कि वो क्वालिफाई किए हैं और फाइनली वो अब सरकारी नौकरी पर नियुक्त हो गए हैं। यानी 260 और 21 के आंकड़ों में कितना अंतर है। लेकिन ये 21 का आंकड़ा आया कहां से, इसके लिए कैसे एक पूरी कॉन्स्पिरेसी की गई, ये भी जानना जरूरी है, क्योंकि ये congress के फर्जीवाड़े की एक और कहानी है। पिछले दिनों जब सेशन चल रहा था मध्य प्रदेश के अंदर, तो उस समय मेवाराम जाटव एक विधायक हैं congress के, उन्होंने एक क्वेश्चन किया था सरकार से कि कितने लोगों को सरकारी नौकरी मिली है जो अनएम्प्लॉयमेंट, मतलब जो अनएम्प्लॉयड रहा है और जिसका registration employment exchange, employment offices में हुई है। सरकार ने पूरा आंकड़ा दिया कि कितने लोग अभी तक एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में अपना नाम रजिस्टर्ड करवा चुके हैं और उसमें से कितने लोगों को सरकारी नौकरी मिली है। और उसमें सरकार की तरफ से जो लिखित में जवाब दिया गया वो जवाब यही था कि अभी तक मध्य प्रदेश में एम्प्लॉयमेंट ऑफिसेस में उनचालीस लाख से ज्यादा लोगों ने रजिस्टर्ड करवाया है, जिसमें सैंतीस लाख बावन हजार लोग जो हैं वो एजुकेटेड हैं और एक लाख बारह हजार जो कैंडिडेट हैं वो अनएजुकेटेड हैं। इन लोगों में से दो लाख इक्यावन हजार से ज्यादा लोगों का पूरा आंकड़ा वो लिखा हुआ है कि दो लाख इक्यावन हजार लोगों को अभी तक जो जॉब प्रोवाइड की गई है उसमें से वो प्राइवेट सेक्टर में की गई है और एम्प्लॉयमेंट ऑफिसेस में जितने रजिस्टर्ड एजुकेटेड लोग थे उसमें से 21 लोगों का सिलेक्शन हुआ है सरकारी नौकरी के लिए। जो एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में रजिस्टर्ड थे उसमें से 21 लोग जो हैं उन्होंने सरकारी नौकरी के लिए अप्लाई किया और उन लोगों को सरकारी नौकरी मिली है। इसका मतलब ये नहीं है कि पूरे प्रदेश में पिछले 3 सालों में केवल 21 सरकारी नौकरियां मिली है। जैसा कि पहले ही हमने बताया कि केवल पीसीएस में ही एक साल में 260 लोगों का रिजल्ट सामने आया जो candidate Madhya Pradesh public service commission के लिए तैयारी करते हैं और जिन्होंने फॉर्म भरा था, पीटी दिया, मेंस दिया, इंटरव्यू दिया, फाइनल रिजल्ट जो आया वो 260 कैंडिडेट का था। लेकिन इसके अलावा अलग-अलग विभागों की बात करें तो सरकार ने कहा है कि ये जो Priyanka गांधी का 21 का आंकड़ा है, ये 21 का आंकड़ा वैसा ही फर्जीवाड़ा है जैसे कि किसी एक सेलेक्टिव तरीके से आप एक आंकड़ा निकालते हो कि देश की जनसंख्या, ट्राइबल जनसंख्या कितनी है और उस ट्राइबल जनसंख्या को पूरे देश की जनसंख्या का आधार बना दिए कि हिंदुस्तान में तो 2 करोड़ लोग ही रहते हैं, जबकि आपने पूछा क्या था कि हिंदुस्तान में ट्राइबल्स कितने रहते हैं। इसी तरीके से यह फर्जीवाड़ा किया गया है क्योंकि जो सरकार ने पूरी बात बताई थी उसमें कहा गया था कि 61,000 लोगों को नियुक्ति पत्र दिया गया है सरकारी नौकरियों में, यानी 3 साल में Shivraj Singh Chouhan की सरकार ने 61,000 सरकारी नौकरी दी है। लेकिन ये 61,000 जो सरकारी नौकरी है ये भी कम है, क्योंकि 61,000 सरकारी नौकरी की जो बात हो रही है, गवर्नमेंट जॉब जो मिले हैं वो गवर्नमेंट जॉब परमानेंट वाले हैं, ना कि कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर। क्योंकि सरकार हर जगह की, हर स्टेट के गवर्नमेंट में, चाहे बिहार में ही क्यों ना हो जहां पर महागठबंधन का हिस्सा congress भी है, चाहे झारखंड ही क्यों ना हो जहां महागठबंधन का हिस्सा congress है, या छत्तीसगढ़ और राजस्थान ही क्यों ना हो जहां congress की सरकार है, हर जगह जो प्रदेश सरकार है, जो स्टेट गवर्नमेंट है, वो दो तरह से एम्प्लॉयमेंट दे रही है। प्राइवेट सेक्टर की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर में ही एक कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे रखा जाता है जो परमानेंट नहीं होते हैं, लेकिन उन्हें परमानेंट की तरह ही ट्रीट किया जाता है। कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस का मतलब कि आपका कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू होता रहेगा, चाहे हेल्थ मिनिस्ट्री में हो या हेल्थ डिपार्टमेंट में हो, एजुकेशन में हो, सरकारी नौकरियों में जो दो जगह सबसे ज्यादा एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है उसमें से एजुकेशन सेक्टर एक बड़ा हिस्सा रखता है। और बिहार में भी जहां महागठबंधन की सरकार है, नीतीश कुमार अभी हैं, congress उसमें हिस्सेदार है, लेकिन वहां भी सरकारी नौकरी जो मिलते हैं गवर्नमेंट टीचर की, उसमें कॉन्ट्रैक्चुअल स्तर पर रखा जाता है। राजस्थान में भी है, छत्तीसगढ़ में भी है, हर स्टेट में है जहां congress की सरकार है या congress उस सरकार के हिस्सा है, गठबंधन में है। लेकिन मध्य प्रदेश में भी ऐसी स्थिति है जिसमें इकसठ हजार जो नौकरी दी गई है वो तो सीधे परमानेंट सरकारी स्तर पर दी गई है, और दूसरे स्तर पर अगर कॉन्ट्रैक्चुअल नौकरी जो दी गई है कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर सरकारी विभागों में, उसको जोड़ दिया जाएगा तो ये आंकड़ा इससे काफी ज्यादा होगा, यानी लगभग सवा लाख से ऊपर माना जा रहा है। लेकिन अब जो फर्जीवाड़ा करना था वो प्रियंका गांधी ने कर दिया। 21 का ऐसा आंकड़ा पेश किया कि वहां के लोगों को भी लगा कि प्रियंका गांधी जैसी लीडर, जनरल सेक्रेटरी, सोनिया गांधी की बेटी, राहुल गांधी के भाई बहन, ये जो गांधी नेहरू परिवार से आती है, उसको क्या ये समझ में नहीं आया, या फिर समझ में आया तो क्या प्रियंका गांधी का आईक्यू लेवल भी राहुल गांधी की तरह है? क्योंकि congress के अंदर तो ऐसा कहा जा रहा था कि राहुल गांधी का आईक्यू लेवल तो कमजोर है ही, वो इतने दिनों की सियासत में अब तक बेहतर तरीके से देश का ब्लूप्रिंट नहीं रख पाए, मुद्दे नहीं रख पाए और कंफ्यूजन उनके रगों में बहता है, खून के अंदर समा गया है। लेकिन प्रियंका गांधी की चर्चा congress के अंदर ऐसे नेताओं के तौर पर की जाती थी जो गांधी नेहरू खानदान से तो है, लेकिन इनके अंदर पॉलिटिकल सेंस उससे बेहतर है, राहुल गांधी से बेहतर तरीके से ये मुद्दों को समझ सकती है, सियासत को समझ सकती है। लेकिन जिस तरीके से सोशल मीडिया पर जो दोनों के नाम के साथ चलता है, प्रियंका गांधी और राहुल गांधी के साथ, वही स्थिति मध्य प्रदेश में दिखाई पड़ी। और प्रियंका गांधी ने बार-बार इसका जिक्र किया कि हमने कई बार क्रॉस चेक किया और ये जो डाटा दिया गया है 21 का, उस पर हमको भी आश्चर्य लगा, लेकिन फिर भी वो बता रही हैं कि शिवराज सिंह की सरकार ने 3 सालों में केवल 21 सरकारी नौकरियां दी हैं। लेकिन अब जब सरकारी अधिकारियों से पूछताछ हुई, पड़ताल हुई कि ये क्या हो रहा था, मीडिया में रिपोर्ट छपे, पत्रकारों को बताया गया और सरकारी आंकड़े दिए गए, तो अब congress के जो नेता हैं वो मुंह छुपाकर भागते फिर रहे हैं। इन लोगों के पास जवाब ही नहीं है। ये बार-बार उसी का जिक्र कर रहे हैं कि हमने तो Youth and welfare youth welfare ministry से यह डाटा मंगवाया था। Sports and youth welfare minister जो वहां पर यशोधरा राजे सिंधिया हैं, उन्हीं को हमने ये सवाल पूछे थे और सेशन के दौरान ही ये जवाब आया था जिससे हमने आंकड़ा निकाला। लेकिन आपने सिलेक्टिव आंकड़ा निकाला और उस सिलेक्टिव आंकड़े का दुरुपयोग किया है, जो कि एक सरासर फर्जीवाड़ा माना जाता है। और इसलिए congress के नेता अभी भागते फिर रहे हैं कमेंट करने के लिए कि हम Priyanka गांधी को डिफेंड कैसे करें। लेकिन जो हो गया वो हो गया। अब Priyanka गांधी ने जो फर्जी तरीके से आंकड़ों को तोड़ मरोड़ कर पेश किया है उसका जवाब तो देना पड़ेगा। और फिर अब जब भी उनको किसी मंच पर खड़ा किया जाएगा तो उनकी एक एक जो भी आंकड़े होंगे, बयान होंगे, वो अविश्वसनीय माना जाएगा, जैसे कि स्थिति पैदा हो गई है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लाते रहें। धन्यवाद।